मेरे यूट्यूब चैनल में क्लासमेट बाय सूरज गुप्ता। आज के इस सेशन में हम लोग 24 और 25 दिसंबर के current affair को करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन में बोल रहा है, approximately what percentage of world wide trade passes through the Suez Canal that has been recently disrupted by attack in Red Sea. तो इसमें आपको बता रहा है कि what percentage, पूरे दुनिया का कितना परसेंट स्वेज कैनल से जो है वो ट्रेड किया जाता है। तो ऑप्शन नंबर बी जो है बारह परसेंट। अब आइए थोड़ा सा हम लोग पिक्चर में चलते हैं। यहाँ पर राइट हैंड साइड में आपके स्क्रीन पे दिख रहा होगा रेड सी आपको दिख रहा है, आपको मेडिटेरेनियन सी भी दिख रहा होगा। ये यहाँ पर एशिया है, ये है अफ्रीका। तो आपको अच्छे से समझ में आ रहा होगा ये जो रेड सी है वो एशिया और अफ्रीका को अलग करने का काम करती है। इसके अलावा यहाँ पर स्वेज कैनल की बात की गई है, तो स्वेज कैनल पे बात करते हैं। यहीं से रेड सी से होते हुए ये वाला जो भाग देख रहे हैं, इस वाले हिस्से पर एक कैनल है जिसे स्वेज कैनल बोला जाता है। जिसे क्या बोला जाता है? स्वेज कैनल कहा जाता है। और इसका जो है देखभाल कौन करता है? इजिप्ट करता है। ये देख रहे हैं यहाँ पर मैप में इजिप्ट, तो ये इजिप्ट के अंतर्गत पड़ता है ये वाला कैनल, ठीक है। अभी कुछ समय पहले ही यहाँ पर ड्रोन से अटैक हुआ था इंडियन शिप के ऊपर, जिसके वजह से अभी यहाँ पर इस वाले जगह पर स्वेज कैनल में थोड़ा सा डिस्टर्ब हुआ है वर्ल्ड वाइड में इसके ट्रेड पर, ठीक है। अब आइए हम लोग स्वेज कैनल के ऊपर थोड़ा सा ध्यान देते हैं। ये स्वेज कैनल, इसका स्टार्टिंग कब बनाया गया था, मतलब शुरुआती ईयर क्या था, तो 25 अप्रैल अठारह सौ उनसठ में इसका कंस्ट्रक्शन का काम शुरू किया गया था। कंप्लीट कब हुआ? 17 नवंबर अठारह सौ उनहत्तर में जाकर ये टोटल कंप्लीट हुआ। लेंथ कितना है तो याद रखिएगा एक सौ तिरानवे किलोमीटर का ये कैनल है। ये जो आप देख रहे हैं मेडिटेरियन सी के इस पॉइंट से लेकर इस पॉइंट तक, इसे स्वेज कैनल बोला जाता है। और ये क्या करती है, ये रेड सी, रेड सी किसका हिस्सा है? अरेबियन सी यानी हिंद महासागर का। ये हिंद महासागर के रेड सी को मेडिटेरियन सी से जोड़ने का काम करती है। मतलब यूरोप से जितने भी व्यापार है इसके ऊपर में आपको यहाँ से यूरोप मिलेगा, मतलब डायरेक्ट आप यूरोप से व्यापार काफ़ी कम समय में, समय के बचत करते हुए कर सकते हैं। कम पैसे में, कम खर्च में आप यूरोप से व्यापार कर सकते हैं, ठीक है। ये स्वेज कैनल का एक फ़ायदा है।
चलिए मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। अगला question, what is the Pantoea tagorei that was recent making news? हाल फिलहाल में अभी न्यूज़ में देखा गया है। यह एक तरह का बैक्टीरिया है। क्या है? एक तरह का बैक्टीरिया है। अब इसके ऊपर थोड़ा हम लोग चर्चा कर लेते हैं। ये बैक्टीरिया का खोज किसने किया था? विश्व भारती यूनिवर्सिटी के रिसर्चर्स ने इसे खोज किया था। ये क्या है? एक तरह का बैक्टीरिया है। काम क्या करता है? ये सॉइल के न्यूट्रिएंट्स को बढ़ाता है, सॉइल के न्यूट्रिएंट्स को और भी बेटर करता है, ठीक है, इसलिए ये न्यूज़ देखा गया। नाम क्या है? पेंटोया टैगोरिस। ये रविन्द्रनाथ टैगोर के नाम के ऊपर में इसका नाम दिया गया है, ठीक है। चलिए मूव करते हैं अब हम लोग अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। तीसरा क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर, which ministry has launched Bhoomi Rashi portal? इनमें से कौन से मिनिस्ट्री ने भूमि राशि पोर्टल को लॉन्च किया है? याद रखिएगा option number C, ministry of road transport and highway. इसके मिनिस्टर मैंने आपको बता दिया है, नितिन गडकरी इसके मिनिस्टर हैं। अगर हम लोग एग्रीकल्चर के मिनिस्टर की बात करें तो वो होंगे Arjun Munda, Munda. Ministry of rural developments की बात करें तो Giriraj Singh, Singh. Ministry of finance की बात करें तो निर्मला सीतारमन, सीतारमन, ठीक है। ये चार मिनिस्ट्री, चारों मिनिस्ट्री किसके अधीन कार्य करता है वो यहाँ पर मैंने आपको बता दिया है। अब भूमि राशि पोर्टल क्या है? भूमि राशि पोर्टल में टोटल चौदह सौ सड़सठ प्रोजेक्ट है। प्रोजेक्ट कितने हैं? टोटल चौदह सौ सड़सठ। और इस पोर्टल के अंतर्गत ये सारे के सारे प्रोजेक्ट किए जाएंगे। ये प्रोजेक्ट है किसका? ये प्रोजेक्ट है national highway authority of India. National highway authority of India का ये प्रोजेक्ट है, जो कि ये कौन से पोर्टल से मेंटेन किया जाएगा? ये है भूमि राशि पोर्टल। ये सारे के सारे प्रोजेक्ट जो है वो इस पोर्टल से मेंटेन किए जाएंगे। प्रोजेक्ट है क्या? ये है लैंड एक्विजिशन, लैंड एक्वाजिशन, ठीक है, भूमि अधिग्रहण से रिलेटेड। जैसे बहुत सारे जगह पर अभी क्या हो रहा है, लैंड की काम चल रही है, यानी कि नेशनल हाईवे का वर्क चल रहा है। तो जिन जिन के घर से होकर नेशनल हाईवे का एक जो है इंफ्रास्ट्रक्चर बनकर तैयार हुआ है, वो वहाँ के लोगों को क्या करेगी गवर्नमेंट, कुछ पैसा देगी ताकि उसके लैंड को ख़रीद पाए और वहाँ से सुविधाजनक क्या करे, नेशनल हाईवे या स्टेट हाईवे का निर्माण कर पाए। यही है लैंड एक्विजिशन, जो कि नेशनल हाईवे अथॉरिटी के अंतर्गत आता है। और प्रोजेक्ट कितना है टोटल, चौदह सौ सड़सठ, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर आपके स्क्रीन पर। Which state is the main state partner of the International Gita Seminar and Gita Mahotsav? बोल रहा है अंतर्राष्ट्रीय गीता सेमिनार और गीता महोत्सव में मुख्य राज्य भागीदारी राज्य कौन सा है जिन्होंने मुख्य राज्य के रूप में भागीदार लिया है? आंसर होगा असम, ठीक है। चलिए अभी यहाँ पर कुछ फैक्ट है, की फैक्ट, उसको हम लोग देख लेते हैं। दिसंबर 17 2023 में वाइस प्रेसिडेंट जगदीप धनखड़, याद रखिएगा हमारे देश के जो वाइस प्रेसिडेंट है वो कौन है, जगदीप धनखड़ जी है। हाल फिलहाल में इन्होंने गीता सेमिनार को इनॉग्रेट किया है, गीता सेमिनार एंड गीता महोत्सव, कहाँ पर? एट ब्रह्म सरोवर इन कुरुक्षेत्र, हरियाणा। फिर से मैं एक बार बता दूं, 17 दिसंबर 2023 को वाइस प्रेसिडेंट, हमारे देश के जो वाइस प्रेसिडेंट है जगदीप धनखड़ जी, उन्होंने इंटरनेशनल गीता सेमिनार और गीता महोत्सव का क्या किया है, इनॉग्रेट किया है। कहाँ पर? ब्रह्म सरोवर इन कुरुक्षेत्र, हरियाणा। दूसरा थीम अगर आपसे पूछ ले कि इसका थीम क्या है, तो ये होगा वासुदेवा कुटुंबकम, ठीक है, जिसका मतलब होता है Shrimad Bhagavad Gita and universal unity. इसके अलावा ये जो फेस्टिवल है इंटरनेशनल गीता प्रोग्राम, इसका शेड्यूल 7 दिसंबर से 24 दिसंबर के बीच में रहेगा। अगर मेन इवेंट की बात की जाए तो वो होगी 17 दिसंबर से 24 दिसंबर, ठीक है। Assam plays a vital role, मैंने बता दिया है, vital role as a main state partner in this program, ठीक है। अब ये प्रोग्राम कौन-कौन करवा रहे हैं, कौन-कौन से डिपार्टमेंट करवा रहे हैं मिलकर, उसके ऊपर बात करते हैं। The event is organised collaboratively by the Kurukshetra Development Board, Haryana Tourism, District Administration, North Zone Cultural Centre, Patiala and the Information and Public Relation Department of Haryana. चलिए मूव करते हैं पांचवा question. Which university has won Maulana Abul Kalam Azad Trophy 2023? Answer है option number B, Guru Nanak Dev University.
फर्स्ट अवार्ड उन्नीस सौ छप्पन, उन्नीस सौ सत्तावन से स्टार्ट हुआ था। First winner Bombay University, last awarded 2023 जो अभी आप देख रहे हैं गुरु नानक देव यूनिवर्सिटी को दिया गया। मोस्ट रिसेंट 2023 को जो हुआ था गुरु नानक देव यूनिवर्सिटी को मिला। अवार्ड मनी कितना होता है? 15 लाख डॉलर में काउंट करेंगे तो उन्नीस हज़ार dollar USD. Sponsored by Indian government and the total award is 66। ठीक है, ये कुछ और भी एक्स्ट्रा क्वेश्चंस बन सकते हैं आपके एग्जाम में, इसलिए यहाँ पर मैंने ऐड कर दिया है ये सारे के सारे जो एक्स्ट्रा क्वेश्चंस आपके एग्जाम में देखने को मिल सकता है। चलिए अगला क्वेश्चन, छठवां क्वेश्चन, इसमें बोल रहा है the ministry of rural development, rural development के मिनिस्ट्री के बारे में मैंने आपको बता दिया है। इसके जो मिनिस्टर है वो है Giriraj Singh। Has signed a memorandum with which retail company, कौन से कंपनी के साथ इन्होंने साइन किया है to outreach the product of self help group of Deendayal Antyodaya Yojana national rural livelihood mission. बोल रहा है ग्रामीण विकास मंत्रालय ने दीनदयाल अंत्योदय योजना राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन के स्वयं सेवक समूह यानी सेल्फ हेल्प ग्रुप के उत्पादों की पहुंच को बढ़ाने के लिए किस खुदरा कंपनी के साथ इन्होंने समझौता किया है? आंसर होगा option number A, Jio Mart. ठीक है, और भी बहुत सारे साइन हुए हैं, तो वो क्या है? टाटा पावर ने टाई किया है, किसके साथ टाई किया है? इंडियन ऑयल के साथ। ठीक है, Tata Power tie up with Indian Oil to set up over 500 electric vehicles charging station. ठीक है, आपसे क्वेश्चन कर सकता है ये एग्जाम में, तो इसे देख लीजिए। राइट्स, इन्होंने अभी एग्रीमेंट साइन किया है सी एफ एम मोजाम्बिकी से वो the ten locomotive supply, जो डीजल लोकोमोटिव होता है उनके सप्लाई के लिए 10 डीजल लोकोमोटिव सप्लाई करेगा। ठीक है, rail India, rail India technology economic service. इसके अलावा T H D C India inks pact to develop renewable energy project in Karnataka. T H D C India जो है वो क्या करेगी? डेवलप करेगी रिन्यूएबल एनर्जी प्रोजेक्ट कहाँ पर? कर्नाटक में। याद रखिएगा कहाँ पर? कर्नाटक में। I B M inks three pact with I T ministry on semiconductor, A I and Q computing. ठीक है, I T minister I B M के साथ मिलकर तीन पैक्ट पर एग्रीमेंट हुआ है। किस पर किस पर? एक सेमीकंडक्टर के ऊपर, एक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के ऊपर, एक क्यू कंप्यूटिंग के ऊपर। IT ministry भी जब यहाँ पर आ ही चुका है तो इसके बारे में हम लोग बात कर लेते हैं। IT ministry के जो मिनिस्टर हैं वो है अश्विनी वैष्णव, ठीक है, Ashwini Vaishnaw ji IT minister है। Sun Mobility partner with Blue Whales to deploy over 16,000 EVs. Sun Mobility partners कर रही है किसके साथ? ब्लू वेल्स के साथ। क्या करेगी? डिप्लॉय करेगी over 16,000 EVs, electric vehicles. Next सातवां question, which bank has approved 300 million dollar loan to Tamil Nadu to help 21 urban local bodies? किस बैंक ने 21 शहरी स्थानीय निकाय के मदद के लिए तमिलनाडु को 300 मिलियन डॉलर का ऋण का स्वीकृति किया है? Option number D, World Bank ने। चलिए यहाँ पर देख लेते हैं वर्ल्ड बैंक हाल फिलहाल में किसे किसे लोन अप्रूव किया है। एक नंबर जो है World Bank approved 1.5 billion financial for India's low carbon transitions. 1.5 billion financing किया गया है वर्ल्ड बैंक के द्वारा भारत को लो कार्बन ट्रांजिशंस के लिए। दूसरा नंबर वर्ल्ड बैंक ने अप्रूव किया है 391 million dollar for Assam and Tripura. तीसरा number the bank approves 150 million loan for resilient Kerala programme. ठीक है, इसके अलावा और भी तीन जगह में क्या हुआ है वर्ल्ड। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन के ऊपर। अगला क्वेश्चन जो है आठवां, according to the recent Fitch rating data what is the India's growth forecast for fiscal year 2024? Fitch rating data के हिसाब से भारत का जो है जीडीपी वो कितना ग्रोथ कर पाएगा 2024 तक, ये आपसे पूछ रहा है। तो option number C, sorry B 6.9% ये ग्रोथ कर पाएगा। इसके अलावा यहाँ पर और भी बहुत सारे जीडीपी लिस्ट आपको यहाँ पर दिख रहे होंगे। अपडेटेड जीडीपी लिस्ट, तरह तरह के बैंक्स और संगठन ने अपने अपने एक जीडीपी बताया है भारत के लिए, तो चलिए उसके बारे में देख लेते हैं। गोल्डमैन सैच 6.2 परसेंट दो के लिए। फिच रेटिंग मैंने आपको बताया 24 के लिए 6.9 परसेंट है, लेकिन 25 के लिए 6.5 परसेंट है। ये हमेशा याद रखिएगा। एक चीज़ याद रखिएगा, जीडीपी ग्रोथ रेट जो है वो अलग-अलग बैंक्स और अलग-अलग संस्था का अलग-अलग यहाँ पर मेंशन किया गया है, आपसे कहीं से भी क्वेश्चन पूछ सकता है। ठीक है, यहाँ पर आईएमएफ इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड जो है 24 के लिए 6.3 रखा हुआ है और 25 के लिए 6.3, दोनों ही क्या है 6.3 है इनका। आईसीआरए 6.5 फिस्कल ईयर 2024 के लिए। कोटक महिंद्रा बैंक ने कितना रखा हुआ है 24 के लिए 6.8 percent, Citi Group 6.7, DBS 6.8 percent, ADB Asian Development Bank 6.7 24 के लिए, 25 के लिए भी 6.7 ही है। मॉर्गन स्टैनले 6.9 24 के लिए, आरबीआई सेवन परसेंट, ये थोड़ा ज़्यादा आप ध्यान रखिएगा, आरबीआई से थोड़ा ज़्यादा पूछ लेता है। तो आरबीआई का सेवन परसेंट चौबीस के लिए, 2024 के लिए, Nomura six point seven percent fiscal year 2024। तो अलग-अलग संस्था और अलग-अलग बैंक का जो है 2024-25 का अपना एक जीडीपी अनुमान लगाया गया है, जो कि आपके यहाँ पर स्क्रीन में मैंने सब डिफरेंट टाइप का जीडीपी ग्रोथ रेट बता दिए हैं, आप इसे याद कर लीजिएगा। चलिए मूव करते हैं नवा question. Which of the following country will leave the Organisation of Petroleum Exporting Countries? OPEC group को अभी हाल फिलहाल में किसने क्या किया है, छोड़ दिया है, टाटा बाय बाय कर दिया है, जिसका इफेक्ट देखने को मिलेगा आपको 1 जनवरी 2024 से। आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी अंगोला। और भी बहुत सारे कंट्रीज़ जो है जिन्होंने ओपेक को छोड़ा है, ज्वाइन किया है, वो हम लोग इसके बाद वाले स्लाइड में की पॉइंट के रूप में देखेंगे। तो चलिए मूव करते हैं अगले स्लाइड में। तो ये रहा ओपेक के बारे में कुछ जानकारी जो हम लोग देख लेते हैं। OPEC was founded in 1960 by Saudi Arabia, Kuwait, Venezuela, Iran, Iraq and Angola. Angola join कब किया था? 2007 में ज्वाइन किया था, ठीक है। लेकिन अगर फाउंडेड कंट्रीज़ की नाम पूछी जाए तो आप Saudi Arabia, Kuwait, Venezuela, Iran और इराक ही बोलेंगे, क्योंकि ये 1960 में इसका क्या हुआ था, फाउंड हुआ था, फाउंडेड किया था इन्होंने मिलकर। लेकिन अंगोला 2007 में इसे ज्वाइन किया था। लेकिन अभी क्या हो गया है, अंगोला इसे क्विट कर गया है। 2017 में ओपेक ने रसिया और, और भी बहुत सारे नॉन मेंबर्स के साथ मिलकर काम किया था, ठीक है। Others country that left OPEC, Angola हाल फिलहाल में ही अभी छोड़ दिया, जैसे कि क्वेश्चन में आपको बताया गया। कतर जो है 2019 में इसे ओपेक को, इस संस्था को छोड़ दिया है, क्योंकि वे लोग गैस में फोकस कर रहे हैं, ठीक है। इक्वाडोर 2020 में, इंडोनेशिया 2016 में सस्पेंड कर दिया गया था उसके मेंबरशिप को। अब किस कंट्री ने ज्वाइन किया है ओपेक को, वो देख लेते हैं हम लोग। Join OPEC, Some small producer have also joined OPEC in recent year. Equatorial Guinea become a full member in 2017. Equatorial Guinea 2017 में इन्हें फुल मेंबर दिया गया है। गैबन फिर से 2016 में अपने मेंबरशिप को ज्वाइन किया है। Congo become the full member in 2018, ठीक है। अब अंगोला के बारे में थोड़ा देख लेते हैं। Capital Luanda, currency Angola kwanza, president हो गए जाओ लॉरेंको। कॉन्टिनेंट कौन सा होगा? अफ्रीका, ठीक है, ये अफ्रीका कॉन्टिनेंट में आता है। नेक्स्ट, नेक्स्ट है दसवां question, recently which of the following proposed a phase wise transitions to instant settle of trade in equity cash market, वो कौन सा है? सेबी। ठीक है, सेबी। हाल ही में निम्नलिखित में से किसने इक्विटी नगद बाजार में ट्रेडों के त्वरित निपटान के लिए चरणवार परिवर्तन का प्रयास किया है? वो होगा SEBI, option number B. SEBI का full form security exchange board of India, founded 12 April 1988। Act आया था उन्नीस सौ बानवे में। हेडक्वार्टर अगर आपसे पूछे तो Mumbai. Chairman Madhabi Puri Buch, SEBI setup Uday Kotak committee. चलिए अगला question, which state has won the national energy conservation award? तो ये जीता है कर्नाटक ने। कर्नाटक ने इस अवार्ड को जीता है और ये कंसेक्यूटिव लगातार 3 से 4 बार, ये 2020 में भी, 2021 में, 22 में, 23 में, चारों साल इन्होंने लगातार इस पुरस्कार को जीता है। इस पुरस्कार को दिया किसने है? President of India Draupadi Murmu handed over the award to KP Rudrappa, the managing director of Karnataka Renewable Energy Development Limited. Question number 12, Dean Elgar has announced his retirement from international cricket recently. He is from which country? बोल रहा है जो डीन एल्गर है, इन्होंने हाल फिलहाल में अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास की घोषणा की है। वह किस देश से हैं? तो वो है South Africa, option number B. अब यहाँ पर और भी बहुत सारे लोगों ने रिटायरमेंट का अपना घोषणा किया हुआ है, उसके बारे में थोड़ा सा हम लोग बात कर लेते हैं। Recently retired player Asad Shafiq, all forms of cricket, Pakistan के हैं। Gurkeerat Singh Mann, international cricket India. Meg Lanning, international cricket Australia. Sunil Narine, international cricket West Indies. David Willey, international cricket England. Sornnarin Tippoch, international Thailand. Alastair Cook, international cricket England. Steven Finn, all forms of cricket England. Alex Hales, international cricket England. Manoj Tiwary, all forms of cricket India. चलिए मूव करते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला question, poet Sukrita Paul Kumar has won the sixth edition of Rabindranath Tagore literary prize for which book? कौन सी बुक के लिए सुकृता पॉल कुमारी, जो कि कवि हैं, उनको ये छठवां एडिशन मिला है रविन्द्रनाथ टैगोर लिटरेरी प्राइज का? आंसर होगा option number D, salt and pepper. अब हाल फिलहाल में और भी बहुत सारे अवार्ड है, उसे हम लोग देख लेते हैं। Most energy efficient application of the year Crompton Electric, world special prize for the interior 2023 by the UNESCO's Prix Versailles, Kempegowda international airport, Eleventh FICCI water award 2023 under the industrial water use efficiency category NTPC Kanti. Leif Erikson lunar prize किसे मिला है? ISRO for Chandrayaan three moon mission. Bhutan national order of merit gold medal doctor Poonam Khetrapal Singh, जो कि वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के रीजनल डायरेक्टर हैं साउथ ईस्ट एशिया की। चलिए अगला क्वेश्चन, चौदह question, who has won the Sastra Ramanuja award 2022? 2022 का सशस्त्र रामानुजा पुरस्कार किसने जीता है? तो ये आंसर होगा आपके <clears throat> option number C, Yang Tang, sorry sorry Ruixing Zhang, ये नहीं होगा, ऑप्शन नंबर सी नहीं होगा, ऑप्शन नंबर डी होगा। रुएक्सिंग जैंग जो है इन्हें 2022, शायद प्रिंटिंग मिस्टेक है, इस क्वेश्चन को हम लोग यहीं पर छोड़ते हैं, इसमें प्रिंटिंग मिस्टेक लग रहा है। चलिए मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, और आज के इस सेशन का आखिरी क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 15। In December 2023 which country's navy has added two domestically produced sophisticated cruise missile, नाम क्या है उस क्रूज मिसाइल का? तलैया और नाजिर, टू इट्स आर्सेनल। दिसंबर 2023 में किस देश की नौसेना ने अपने सशस्त्रागार में दो घरेलू निर्मित परिष्कृत क्रूज मिसाइल जिसका नाम है तलैया और नाजिर को शामिल किया है? ऑप्शन है ई, ईरान। चलिए देखते हैं ये क्या है। Talaiya has a range more than 1000 kilometre. Talaiya का जो रेंज है वो 1000 किलोमीटर तक का है। It's called the fully smart. Smart इसलिए है क्योंकि इसके डायरेक्शन को और टारगेट को हम लोग चेंज कर सकते हैं। Nasir has the range of 100 kilometres and 62 miles and can be installed on warship. Warship में इसे क्या किया जा सकता है? इंस्टॉल किया जा सकता है। इसके अलावा ईरान के कुछ कैपिटल्स, करेंसीज, प्रेसिडेंट। कैपिटल है तेहरान, करेंसी है रियाल, प्रेसिडेंट है इब्राहिम रईसी। तो ये रहा 2023 के 24 एंड 25 दिसंबर के मोस्ट इम्पोर्टेंट current affair. क्योंकि 24 तारीख को, 25 तारीख को मैंने नहीं दिया था, तो उसके जगह पर मैंने आज दोनों मिलाकर 24 और 25 दोनों का ही मैंने ऐड करके यहाँ पर आपके सामने मोस्ट इम्पॉर्टेंट current affair जो 15 current affair है 2023 के 24 और 25 दिसंबर का, वो मैंने आपके इस वीडियो में इस सेशन में दे दिया है। तो आप इसे पढ़ लीजिएगा, लिंक भी आपको मिल जाएगा इसका पीडीएफ का, तो आप लोग वहाँ से डाउनलोड करके उसे अपने हिसाब से अच्छे से रख लीजिएगा ताकि फ्यूचर में जब कभी इसकी ज़रूरत पड़े तो आप उस पीडीएफ के द्वारा इस क्वेश्चन से आंसर को कर सकते हैं। तो चलिए तब तक के लिए धन्यवाद। वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा।